आज का इस वीडियो में आपको बताऊँ कि आप प्रोफेशनल थ्री इंट्रो किस प्रकार बनाएंगे। अगर आप यूट्यूबर है, यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करते हैं तो यूट्यूब वीडियो का क्वालिटी बढ़ाने के लिए, उसे प्रोफेशनल बनाने के लिए या अट्रैक्टिव बनाने के लिए उसमें एक यूट्यूब इंट्रो लगा ले। तो इंट्रो किस प्रकार बनाएंगे आज मैं आपको इस वीडियो में पूरे डिटेल के साथ बताऊंगा। तो मैं आपको इस वीडियो में Panzoid की मदद से यूट्यूब इंट्रो बना के दिखाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं स्टेप बाय स्टेप किस तरह से यूट्यूब इंट्रो बनाया जाता है।
तो सबसे पहले क्या करना है, आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद इसका जो गूगल है इसमें आपको टाइप करना है Panzoid. देख सकते हैं यहाँ पे मैंने टाइप किया Panzoid. आपको Panzoid टाइप करना है और जो पहला जो लिंक आता है इसको ओपन करना है। तो Panzoid ओपन करने के बाद इस तरह से इंटरफेस होगा और ऊपर में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है क्लिप मेकर, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद इस तरह से आपका एडिटिंग पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, नीचे यहाँ पे देखें, नीचे आपको स्लाइड करना है। यहाँ पे देखें बहुत सा टेम्पलेट दिया हुआ है, आपको जो भी टेम्पलेट पसंद है उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो नीचे स्लाइड करते जाना है, यहाँ पे अपने हिसाब से टेम्पलेट सेलेक्ट कर ले। अगर इसे और ज़्यादा टेम्पलेट देखना चाहते हैं तो नीचे देखें लिखा हुआ है मोर क्रिएशन, आपको नीचे पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो बहुत सा यहाँ पे टेम्पलेट आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे देखें ट्रेंडिंग में, यहाँ देखें ट्रेंडिंग है और जो ट्रेंडिंग में जो टेम्पलेट है वो यहाँ पे शो होगा। अगर लेटेस्ट देखना चाहते हैं तो लेटेस्ट पे क्लिक करके लेटेस्ट टेम्पलेट सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर टॉप पे क्लिक करेंगे तो टॉप टॉप टेम्पलेट यहाँ पे देखने को मिलेगा। जो भी आपको टेम्पलेट पसंद है उस पर एक बार आपको क्लिक करना है। जैसे इस वाले टेम्पलेट पे मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ देखें ओपन इन क्लिप मेकर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आपका एडिटिंग यहाँ पर ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा लोडिंग लेगा, पाँच से दस सेकंड वेट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ देखें थ्री लाइन है, ऊपर में देखें थ्री लाइन है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे देखें बेसिक बेसिक का एक ऑप्शन दिखाई देगा, बेसिक पे क्लिक करना है। बेसिक पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले वीडियो रेजुलेशन, आप यहाँ पे वीडियो रेजुलेशन को सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे देखें आप अपने हिसाब से फोर के वीडियो बनाना चाहते हैं तो फोर के पे क्लिक कर ले, या टू के, या जो भी जिस साइज में आपको वीडियो बनाना है, जिस भी रेजुलेशन बनाना है उसको यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद अब आपको क्या करना है, दोबारा से थ्री लाइन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर थ्री लाइन है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे स्लाइड करना है, यहाँ पे देखें एक ऑब्जेक्ट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। ऑब्जेक्ट पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर देखें टेक्स्ट लिखा हुआ है, टेक्स्ट में यहाँ पर नेम है, आपको यहाँ पर नाम चेंज करना है। तो दोनों टेक्स्ट में आप नाम चेंज कर ले। तो टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद नीचे देखें थ्री डी टेक्स्ट है और नीचे में नेम का एक ऑप्शन है, आपको इस नेम को डिलीट करना है और यहाँ पे आपको अपना चैनल का नाम लिख लेना है। इसको यहाँ से इस तरह से डिलीट कर ले और आपका जो भी यूट्यूब चैनल है, जो भी चैनल का नाम है वो यहाँ पे डाल ले।
यहाँ पे चैनल का नाम डालने के बाद अब यहाँ से ओके कर दें। ओके करने के बाद फिर से नीचे देख सकते हैं दूसरा जो टेक्स्ट है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जो नेम है इसको डिलीट करना है और इसका जगह फिर से आपको अपना चैनल का नाम लिखना है। तो यहाँ पर नेम पे क्लिक कर लें और इस नेम को आपको पहले डिलीट कर लें। डिलीट करने के बाद फिर से आप अपना यूट्यूब चैनल का नाम यहाँ पे टाइप कर लें। टाइप करने के बाद फिर से नीचे से ओके कर लें। अब यहाँ पे आपका नेम चेंज हो चुका है। अब आपको क्या करना है, फिर यहाँ पे देखिए फिर से थ्री लाइन है, यहाँ पे क्लिक करना है। थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद फिर से नीचे स्लाइड करना है और अगर आप चाहते हैं इसमें आप खुद का इसमें ऑडियो म्यूजिक लगाए तो यहाँ पे ऑडियो प्लस म्यूजिक का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप ऑडियो म्यूजिक लगा सकते हैं। या फिर डाउनलोड करने के लिए नीचे देखा डाउनलोड का ऑप्शन है, डाउनलोड पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे छेड़छाड़ नहीं करना है, नीचे डायरेक्ट आपको क्या करना है, स्टार्ट वीडियो रेंडरिंग का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। अगर इस तरह से मैसेज आता है तो यहाँ से आप ब्लॉक कर दें और यहाँ से आप इस तरह से कैंसिल भी कर सकते हैं, इस तरह का मैसेज को कैंसिल कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ी देर बाद देखेंगे यहाँ पे आपका रेंडरिंग स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे आपका टाइम दिया हुआ है, कितना समय लगेगा, कितना समय बचा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ऊपर में देखें रेंडरिंग स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। जब यह पूरा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद मैं आपको बताऊंगा क्या करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा लगभग कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन खुलता है। यहाँ पहला ऑप्शन है डाउनलोड योर वीडियो, अगर डाउनलोड करना है तो डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर रिटर्न फॉर एडिटिंग, अगर एडिटिंग दोबारा से करना है तो रिटर्न फॉर एडिटिंग पे क्लिक करना है। तो यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन है, चलिए डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड योर वीडियो पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है डाउनलोडिंग इज स्टार्टिंग. यहाँ पे देखें मेरा वीडियो डाउनलोड हो चुका है। अब चलिए इसे ओपन करके मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो ये रहा मेरा इंट्रो। तो इस तरह से आप थ्री डी और या फिर प्रोफेशनल इंट्रो Panzoid की मदद से बना सकते हैं।